श्री राम कथा में भजनों का आनंद नहीं है, इसमें तो चोपाई का आनंद है, एक आदमे ने कहा कि इससे मिलता क्या है, राम कथा से क्या मिलता है इसको सुनने से, कहा कि तो आपको चाहिए क्या, बोले हमको जो चाहिए मिल जाएगा, बोले हाँ, इसमें सब मिलता है, मती की रती गती भूते भलाई जब जेही जतन जहां जेहे पाई मत जब जेही जतन जहां जेही पाई मत जन फल देखिये तत काला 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 काक हो ही पिक बगव मराला काक हो ही पिक बगव मराला काक हो ही पिक बगव मराला जरा सुनो क्या क्या मिलने वाला है आपको समझे जरा एक तो मत जन फल देखिये तत काला तत काल क्या मिलेगा इस नौ दिन में यहां से विदाई होने से पहले आपको क्या मिलने वाला है जनना चाहते हो जनना चाहते हैं न यस आप नोट करिए राइड डाउन आपको जो मिलने वाला है काक हो ही पिक बगव मराला कवव कोयल हो जाता है और बगवला हंस हो जाता है जो कवव सद्रिश इसमें श्रूता है वो कोयल होंगे और जो बगुला सद्रिस है वो हनस होंगे क्या मतलब है भाई यहां कोई कववा बगला थोड़ी बैठे है तो समझो कववा की विशेष्ता क्या उसकी भासा करकश है कववा की वानी कैसी है करकश है जो कटुबादी है करकशवादी है वह भी मधूर भाशी हो जाएगा काक हो ही पिक पिक मतलब कोयल कोयल की तरह आवाज आपकी होने वाली है यह ततकाल फल आपको मिलेगा इस नौ दिन के दर्मियान मिलेगा आपकी वानी मधूर हो जाएगी दूसरा इसका भी कम उप्योग नहीं है हर पुरुषवर्ग इस चीज़ से परेशान है क्यों हर पुरुषवर्ग परेशान है एक आदमी की घरवाली बेहोस हो गई बेहोस तुछड़ो एक आदमी की घरवाली की एक आदमी ने तस्वीर बना दिया क्या कर दिया वो पेंटर होते हैं आजकल खुश करने के लिए उसकी बीबी की तस्वीर बना कर ला दिया उसने देखा वाह बढ़िया बनाए उसने कहा सरकार अभी क्या है ऐसा बना दो की बोल पड़ेगी बोले बस यही नहीं करना यही नहीं करना बोले ऐसा बना दो ऐसी तस्वीर बना दो की बस बोल पड़ेगी, बोले बस, यही नहीं चाहिए, क्योंकि एक बार जब बोल जाती तो चुप ही नहीं हो पाती है, एक आदमी ने कहा कि पत्नी को आप खुष तो कर सकते लेकिन चुप नहीं कर सकते, यह सोध में बताया है, सोध से पता चला है, कि आप खुष कर देंगे, चुप नहीं कर पाएंगे, हाँ, बड़े बड़े नहीं कर पाएंगे, आप क्या कर पाएंगे, बड़े बड़े नही करेंगे तो काक हो ही पिक भाई कड़वी कड़वी बोलने वाले अच्छी अच्छी बोलने लग जाए तो पहला लाव है कि नहीं है है लाव दूसरा देखो बकव मराला अभी आप लोग खुश हो गए कि श्रीमतियम मीठी बोलेगी तो आनन्द आ जाएगा अब इनकोल आप देखो क्या मिलने वाला है बोले बकव मराला जो बगुला है वो हंस हो जाएगा बगुला क्या है भई बगुला देखने में तो बड़ा सुन्दर साफ सुत्रा रहता है लेकिन उसका खान पान ठीक नहीं होता है यह सब घरवाली परेशान रतीस बात से के उसका हस्वेंट गुठका खा लेता है और विस्तरवरस के मूँ से बदवू आती विचारी कहवे नहीं पाती है उसका पती देव कभी शराब पी लेता है उसका पती देव कुछ भी खापी के नशा खापी के तो विचारी को घर में सुकून नहीं है कश्ट है इस राम कथा की विशेष्टा है यदि आपने मजजन कर लिया इसमें डुबकी लगा लिया तो आज आप राजहंश बनने वाले हैं बगले से राजहंश आपका खान पान बदल जाएगा आप जो क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए आप इसका निरने कर सकेंगे ये तो वह ततकाल फल दो मिलेगा आपने जान लिया दो फल इसके तत्काल मिलेंगे बाकि चार फल बाद में मिलेंगे वो क्या देखिए अभी और देखो मती मती अनि बुद्धी अच्छी बुद्धी सद बुद्धी चाहिए कि नहीं चाहिए सब को चाहिए वही क्योंकि इतने उम्र के हो गए फिर भी गल्तियां होती रहती है फिर भी ढोके खाते रहते है तो अच्छी मती चाहिए तो मती मिलेगी दूसरा कीरती कीरती सब को चाहिए यस तो सब को चाहिए क्योंकि कीरती यस सब जीवती यहां सब मरते हैं लेकिन जो कीरती वान होता है वह जिंदा रहता है वह कभी नहीं मरता है तो कीरती भी आपको मिलेगी इसमें इस कथा के श्रवन करने से आपके मन में होगा कि मुझे कुछ करना चाहिए जीवन में कुछ लक्ष आपको दीखने लगेगा कुछ कीरती मान स्थापित कर 3 पिर पिरति के सद्गति को यानि आपकी दुर्गति नहीं होगी और समझते न कभी दूर दिन आपके जीवन में नहीं आईगा अच्छे दिन आपके बने रहेंगे ये रामकथा से मिलने वाला है तीन हुआ मति केरति गति फिर लिखा चौथा भूति भूति मिन्स एश्वरिय वैभव एश्वरि की भी आपको कमी नहीं रहेगे आपका जीवन एश्वरिय शाली होगा वैभव शाली होगा प्रभुता संपन्न होगा आपका जीवन और पांच भी है भलाई भलाई मतलब सीधापन, सरलता, रिजुता, हाँ, आर्यवता आपका जीवन कठिन नहीं, सरल होगा कोई विक्ति आपको देखेगा, तो देखते मन में एक बात आएगी कि आदमी कितना सीधा है, कितना सरल है हमारा जीवन सरल होना चाहिए, कठिन नहीं होना चाहिए मती, कीर्ती, गती, भूती और भलाई, ये पांच बले ये पांच चीज, जब जिसने जहां भी पाया है वो केबल और केबल सत्संग से पाया है, इसके अलावा कोई स्तान नहीं है जहां मिला हो और एक तो हमने कहा ये नहीं, ये तो हमने सब ये तो बता दिया पांच चीज, और चार चीज़ है, वो है सुनि समजही जन मुदित मन, मज्जही अति अनुराग, लहही चार फल अच्छत तनू, साधु समाज प्रयाग चार फल अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष ये चार पुरुशार्त होता है जीवन का परंफल कोई पूछे कि जीवन का लक्ष क्या है, ये चार चीज़े है क्या-क्या, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष अर्थ तो आप जानते हैं, धर्म, धन, धन, रुप्या, पैसा, जीवन में ये भी जरूरी है दूसरा, धर्मात्मा होना भी जरूरी है क्योंकि केवल धन से आप सुखी नहीं हो सकते ठीक है, तो धर्म होना जरूरी है बच्चा धार्मी को हो, तो माता पिता को गर्व होता है कि मेरा बेटा धार्मी के है मैं इतना करता हूँ, मेरा बेटा इतना करता है इस बात का गर्व होता है जीते जी भी गर्व होता है और जिनके माता पिता चले जाते हैं उनको भी स्वर्ग में आनंद होता है जब आप कोई बड़ा कारी करते हैं न स्वार्थ से उपर उठकर धार्मिक कार्य तो स्वर्ग में हमारे पितर नृत्थ करने लगते कि देखो, एक भक्त हमारे खांदान का नाम रोशन कर रहा है इतना अनन्द होता है, नाचने लगते हैं, देवसभा में धर्म, अर्थ, काम, काम कहते हैं कामना की पूर्ती जो जो भी कामना है, सारे कामना जीते जी पूर्ण हो जाते हैं, सारे कामना है हाँ, प्रभु की मूरती हिर्दय बसाईए, जोई इछे सोई भल पाईए एक छोटी सी भी इच्छा आपकी अधूरी नहीं रहेगी आप इसको आप नोट कर लिजिये, जिसने मन में भगवान को बसा लिया जिनोंने गुरू के वचनों में पूर्ण विश्वास कर लिया एक दिन आप अनभव करने लगेंगे, कि हाई, हमने तो कभी ये सोच रखा था इस पर कभी फोकस भी नहीं किया था, आज वो सब प्राप्त हो गया सब सारी कामनाएं आपकी पूर्ण होगी लेकिन धीरज रखना है हाँ, धीरज नहीं खोना है उसके बाद, जो है, मोक्ष, अंतिमफल क्या है जीवन का, जीवन का अंतिमफल है मोक्ष मोक्ष ये दी सिद्ध नहीं कर पाए, तो जीवन अधूरा है फिर आना पड़ेगा और जब तक मोक्ष सिद्ध नहीं होगा, तब तब आना पड़ेगा यानि सो बार भी आ सकते हैं हजार बार भी आ सकते हैं